हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ने वाले हैं anatomy के अंदर shoulder joint, जिसको हम anatomy में कहते हैं glenohumeral joint। अब ये जो glenohumeral joint है, सबसे पहले इसकी बात करते हैं कि ये अटैच कहाँ से हो रहा होता है। glenohumeral joint हमारा जो कि उसके अटैचमेंट की जो साइड्स हैं वो कौन सी कौन सी हैं, वो हमारे ह्यूमरस का ये जो स्फेरिकल हेड है वो, और जो हमारे पास scapula होता है, scapula विंग जैसा जो होता है, उसके अंदर हमारे पास एक आपको याद होगा ग्लिनॉइड कैविटी थी। वो ग्लिनॉइड कैविटी और वो जो हमारे पास शोल्-, शोल्डर नहीं, ह्यूमरस का स्फेरिकल सरफेस, ह्यूमरस का हेड, वो दोनों मिल के कौन सा जॉइंट बनाते हैं, shoulder joint बनाते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट है, वो ये है कि हमारे पास जो कि स्फेरिकल हेड होता है ह्यूमरस का, उसके ऊपर भी कार्टिलेज लगा हुआ होता है। कौन सा कार्टिलेज लगा हुआ होता है, हाइलिन कार्टिलेज लगा हुआ होता है। फिर उसके बाद हमारे पास जो scapula है, scapula की जो ग्लिनॉइड कैविटी है उसके अंदर एक होता है हमारे पास लेब्रम। कौन सा लेब्रम होता है, ग्लिनॉइड लेब्रम होता है। इसका क्या फंक्शन होता है, ये थोड़ा सा ना डीपन करता है किसको, होल को, जो कि अंदर कैविटी है उसको डीप करता है ताकि उसके अंदर ह्यूमरस थोड़ा थोड़ा सा स्टेबल हो सके। और ये कौन से कार्टिलेज का होता है, फिब्रो कार्टिलेज का ग्लिनॉइड लेब्रम होता है हमारे पास। अब बात करते हैं इस जॉइंट की, थोड़ी इधर उधर की बातें। वो ये है कि भाई ये जॉइंट जो कि हमारे पास है अनस्टेबल होता है as compare to any other joint, और ये वाला जॉइंट बहुत ज़्यादा मूवेबल होता है। तो फिर जिस जगह पे मूवमेंट, मूवमेंट ज़्यादा पाई जाएगी वो उसके जो कि गिरने के चांसेस ज़्यादा हैं। मूवमेंट इसलिए उसमें अलाउ होती है क्योंकि वो ज़्यादा अंदर नहीं गया हुआ कैविटी में। आप देख सकते हैं ग्लिनॉइड कैविटी कितनी छोटी सी है, जबकि हमारा जो हेड है ह्यूमरस का वो काफ़ी बड़ा है। लेकिन इसकी इसको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करने के लिए हमारे पास होते हैं rotator cuff muscles. अब ये rotator cuff muscles जो के हैं इसको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं, इसको जकड़ के रखते हैं ताकि वो अंदर ही रहे, सब लैक्सेट ना हो या फिर डिसलोकेशन ना हो जाए। अच्छा, अब ये जो ग्लिनॉइड लेब्रम है वहाँ से जो कि सुपीरियर उसका जो एंड है वहाँ से हमारे पास, आपको याद होगा जब हमने आर्म के मसल्स पढ़े थे तो बाइसेप का जो टेंडन है वो वहाँ से निकल रहा होता है। तो जो हमारे पास ग्लिनॉइड लेब्रम का सुपीरियर सेक्शन था, तो वहाँ से जो कि हमारे पास tendon of the long head of bicep निकल रहा है और ये जॉइंट के कैप्सूल के अंदर भी आता है। अगर पूछा जाए कि भाई shoulder joint या glenohumeral joint के अंदर, जॉइंट के कैप्सूल के अंदर कौन सा लिगामेंट होता है, तो हमारे पास जवाब होगा कि long head of the bicep. जैसे कि हर जॉइंट के अंदर हमारे पास कैप्सूल होता है, उसी तरह shoulder joint या glenohumeral joint के अंदर भी कैप्सूल होता है। सबसे पहले हमारे पास फाइब्रस कैप्सूल होता है, फिर फाइब्रस कैप्सूल के ऊपर साइनोवियल कैप्सूल होता है, और आपको पता है synovial capsule synovial fluid produce करता है, जो कि क्या करता है, हमें फ्रिक्शन से बचाता है। फ्रिक्शन से बचने से क्या होता है, हमारे जो लेब्रम्स हैं, लेब्रम और हाइलिन कार्टिलेज है, वो आपस में टकरा के ख़राब नहीं होते हैं। इंस्टेड वहाँ पे फ्लूइडिटी होती है, फ्रिक्शन कम होता है। अगर फ्रिक्शन ज़्यादा हो तो वो दोनों कोलाइड होके टूट सकते हैं। अब हम बात करेंगे, जैसे कि हर लिगामेंट में हम बात करते हैं, हर लिगामेंट में नहीं, हर शोल्डर में हम बात करते हैं लिगामेंट की। तो इस जॉइंट के अंदर भी, हर जॉइंट के अंदर हम बात करते हैं लिगामेंट की, तो इस जॉइंट के अंदर भी हम लिगामेंट की बात करेंगे कि कौन से कौन से लिगामेंट्स होते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ bursa के वो इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। आपको पता होगा bursa क्या होता है। bursa सॉफ्ट टिश्यू का कुशन होता है। जैसे कि आप अपने हेड के नीचे कुशन रखते हैं, इसी तरह ये कुशन हमारे पास किस लिए होता है, ligaments और मसल्स के लिए होता है। और इस ये जो कुशन है ये फैट का बना हुआ होता है। अब बात करते हैं ये कुशन का सिग्निफिकेंस क्या है, ये क्यों होता है। इन कुशन का सिग्निफिकेंस ये है कि अगर कोई टेंडन क्रॉस कर रहा है किसी भी बोन के ऊपर से, लंबा टेंडन है काफ़ी, लेकिन अगर आप उसके नीचे देखो तो जब वो टेंडन मूव कर रहा है तो वो बोन उससे कोलाइड हो रही है, उससे घिस रही है, तो उस बोन के घिसने से वो लिगामेंट टूट सकता है। उस टूटने को बचाने के लिए हमारे पास क्या होता है, bursa लगा हुआ होता है। उसके लिगामेंट के नीचे एक bursa आ जाता है जो कि उसको प्रिवेंट करता है कि हमारे लिगामेंट को कोई डैमेज ना हो और इजीली मूवमेंट परफॉर्म कर सके। तो ये होता है cushioning effect of the bursa. Shoulder joint में एक bursa हमारे पास होता है सब टेंडिनस bursa, जो कि सब स्कैपुलरिस का होता है, मतलब वो सब स्कैपुलरिस के मसल को प्रिवेंशन दे रहा होगा, जो कि लाई करता है बिटवीन सब स्कैपुलरिस मसल और फाइब्रस मेम्ब्रेन। जैसे कि मैंने आपको बताया, पहले आपके पास फाइब्रस मेम्ब्रेन होती है जॉइंट को कवर करने वाली, फिर हमारे पास साइनोवियल मेम्ब्रेन होती है। तो फाइब्रस मेम्ब्रेन और सब स्कैपुलरिस मसल, जो कि हमें पता है स्कैपुला के जो कि इंटरनल साइड है, तो सब स्कैपुलर फोसा जो है हमारे पास उसके अंदर वो मसल होता है, तो उस जगह पे जो कि हमारे पास एक bursa है। एक और bursa जो कि हमारे पास shoulder joint में मौजूद होता है, वो उसका नाम हमारे पास है सब एक्रोमियल और सब डेल्टॉइड bursa। अब ये कहाँ कहाँ पे होते हैं तो देखते हैं। एक्रोमियन जो कि हमारे पास deltoid muscle और सुप्रा स्पाइनेटस मसल्स के दरमियान होते हैं। एक्रोमियन प्रोसेस जो हमारे पास होता है वहाँ पे, और जो हमारे पास होता है कौन सा, सुप्रा स्पाइनेटस मसल, वहाँ पे कौन सा था, सब स्कैपुलरिस था, यहाँ पे सुप्रा स्पाइनेटस था। तो ये सब स्कैपुलरिस और सुप्रा स्पाइनेटस के प्रिवेंशन के लिए हमारे पास दो bursa हैं, कौन से कौन से, सब टेंडिनस bursa और सब एक्रोमियल bursa या सब डेल्टॉइड bursa।
इसके अलावा भी कुछ bursa हमारे पास होते हैं लेकिन वो इतने इम्पोर्टेंट नहीं हैं। तो ये जो दो bursa हैं ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब चलते हैं हम ligaments की तरफ। तो हमारे पास ligaments जो होते हैं वो सबसे पहला कौन सा लिगामेंट होता है जो मैं डिस्कस करना चाहूँगा, वो होता है glenohumeral ligament. अब ये glenohumeral ligament है, ये बड़ा सा लिगामेंट होता है जो कि हमारे पास कह सकते हैं कि जो साइनोवियल मेम्ब्रेन है, साइनोवियल मेम्ब्रेन के ऊपर से जो कि पूरे shoulder joint को कवर कर रहा होता है। और ये लिगामेंट सुपीरियर सरफेस पर है। सबसे पहले हमारे पास सुपीरियर सेक्शन है किसका, glenohumeral ligament का, फिर मिडिल है, फिर इंफीरियर है। इंफीरियर थोड़ा नीचे की साइड होता है। तो तीन सेक्शन में डिवाइड डिवाइडेड है, अलग अलग आते हैं तीनों। तो ये कौन सा लिगामेंट लिगामेंट है, glenohumeral ligament. फिर इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट लिगामेंट है उसका नाम है ना उसका नाम है coracohumeral ligament. Coracohumeral ligament coracoid process से निकलता है और ह्यूमरस पे जाके लगता है। फिर उसके बाद हमारे पास है ट्रांसवर्स ह्यूमरल लिगामेंट। अब ये ट्रांसवर्स ह्यूमरल लिगामेंट है, जैसे कि आपको पता होगा transverse section is just like X axis, vertical vertical नहीं, एक्स एक्सिस सेक्शन है, लॉन्गिट्यूडनल है, जैसे फर्श हमारा होता है, तो स्ट्रेट जा रही है, लाइंस जा रही हैं। तो एक्स एक्सिस आप अज्यूम कर सकते हैं किस तरह से होगा। तो यहाँ पे आप देखें ये ह्यूमरस है, ह्यूमरस के आ, जैसे ह्यूमरस लॉन्गिट्यूडनल है वर्टिकल डायरेक्शन में, तो उसके बिल्कुल अपोजिट राइट और लेफ्ट सर्कुलर डायरेक्शन में छोटा सा लिगामेंट है। तो यहाँ पे हमारे पास जो क्या है ligaments of the shoulder joint ख़त्म होते हैं। अब बात करते हैं हम ब्लड सप्लाई और nerve supply of the shoulder joint. अब हमारे पास जो कि blood supply of shoulder joint होता है वो हमारे पास एंटीरियर और पोस्टीरियर सर्कमफ्लेक्स ह्यूमरल आर्टरीज से होता है और सब स्कैपुलर आर्टरीज से होता है। ये आर्टरीज हमने ब्लड की वीडियो में पढ़ी थी। तो ये जो दो आर्टरीज़ हैं ये हमारे पास shoulder joint या glenohumeral joint को सप्लाई करती हैं। अब नर्व की जो इनर्वेशन है वो कौन सी कौन सी नर्व्स करती हैं, हमने जो कि पढ़ा था ब्रेकियल प्लेक्सिस के अंदर जो कॉर्ड होती है, कॉर्ड में पोस्टीरियर कॉर्ड जो थी उसके अंदर से जितने भी नर्व्स आ रही हैं, nerves of the posterior cord of brachial plexus किसको सप्लाई कर रही हैं, हमारे glenohumeral joint को। और हमारे पास सबस्कैपुलर नर्व, एक्सिलरी नर्व और लेटरल पेक्टोरल नर्व जो कि किसको सप्लाई कर रही है, हमारे glenohumeral joint को। तो shoulder joint का लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। Thank you so much for watching, subscribe for more and अल्लाह हाफिज़।